मैट्रिक और इंटर बोर्ड परीक्षा 2022 काफ़ी नज़दीक है और अब आपके परीक्षा में मात्र गिने चुने कुछ समय बचे हैं। ऐसे में प्रश्न आता है कि अब से कैसे हम पढ़ाई करें, कैसे हम तैयारी करें matric inter board परीक्षा 2022 की, जिससे कि जो भी हमारा सपना है 90 परसेंट से ज़्यादा स्कोर करना, हम जिस भी बोर्ड से हैं उस बोर्ड का हमें topper स्टूडेंट बनना, टॉप टेन लिस्ट में अपना जगह बनाना, क्या हम सही दिशा में जा रहे हैं कि नहीं, कहीं हम गलत दिशा में तो पढ़ाई नहीं कर रहे हैं, किस डायरेक्शन में चलकर December se padh kr हम अपने एम को अचीव कर सकते हैं, इसी के बारे में इस वीडियो में बिल्कुल विस्तार से पढ़ेंगे कि कौन सा स्ट्रेटजी आपको December से फॉलो करना है जो कि आपको topper बनाएगा। इतिहास रचने के लिए सर December se kaise padhe. अब मूल प्रश्न यहां से शुरुआत ये हो सकता है कि क्या हम December se padh के topper बन सकते हैं। तो इसका जवाब कुछ इस शब्दों में है कि अगर आप December तक कुछ ना कुछ थोड़ा बहुत पढ़े हैं, तब अगर आप एक जोश जुनून के साथ पढ़ाई करते हैं, सही दिशा में पढ़ाई करेंगे तो निश्चित है, सुनिश्चित है कि आपका स्थान आपके बोर्ड के टॉप टेन लिस्ट में जरूर होगा। लेकिन अगर आज से अगर आप बुक खरीद कर तब पढ़ने बैठ रहे हैं, तब आप अगर इस स्ट्रेटजी के साथ पालन करेंगे तो आप अच्छा स्कोर कर सकते हैं। क्योंकि मुश्किल नहीं है कुछ दुनिया में, मुश्किल नहीं है कुछ दुनिया में, तू जरा हिम्मत तो कर, ख्वाब बदलेंगे हकीकत में, तू जरा कोशिश तो कर, तू जरा कोशिश तो कर। कोशिश आपको नहीं छोड़ना है। शुरुआत करते हैं सबसे पहले कि कितना दिन हमारे पास है, जितना दिन का हम स्ट्रेटजी अब तैयार करेंगे, टाइम टेबल बनाएंगे। तो अब देखिए बिल्कुल चंद दिनों का समय आपके पास शेष रह चुका है। अब तो आपके पास नवंबर का महीना भी जा चुका है, सिर्फ आपके पास December और जनवरी है। काफी बोर्ड का एग्जाम तो फरवरी में पड़ेगा और काफी ऐसे बोर्ड है जिनका एग्जाम मार्च में होगा। तो अगर आपका एग्जाम फरवरी में पड़ता है तब तो समझिए आपके पास मात्र एक मंथ समय है December. जनवरी तो पूरा आप मॉडल पेपर सॉल्व करने और रिवीजन करने में लगा देंगे। अगर आपका परीक्षा मार्च में है तभी आपके पास मात्र दो मंथ ही समय है शेष, क्योंकि December जनवरी आप पढ़ेंगे और फरवरी तो आप रिवीजन करेंगे। कुल मिलाकर बात करें तो आपके पास मात्र December का 31 दिन और जनवरी का 31 दिन, अर्थात कि 62 डेज आपके पास ओनली लेफ्ट है। घंटा में मैं इसको कन्वर्ट करके आपको बता दे रहा हूं, 1488 घंटा मात्र आपके पास है। इस 1488 घंटा में आपको सभी चीज करना है, उसके साथ साथ पढ़ाई भी करना है। यहां से क्लियर हो गया कि सर हम 62 डेज का ही स्ट्रेटजी और टाइम टेबल तैयार करेंगे। अब सोच लीजिए यहीं से आपको सबसे पहला मोटिवेशन और आपको जाग कर पढ़ाई करना का जुनून यहीं से आएगा, क्योंकि मात्र 62 डेज है आपको अपने आने वाले जीवन के दशा और दिशा बदलने के लिए। इसी 62 डेज का अगर आप अच्छा से यूज करेंगे तो अपने आप को, अपने समाज, अपने परिवार में आप स्थापित कर पाएंगे, आप भी topper बन पाएंगे, अच्छा स्कोर कर पाएंगे। अगर ये बचे हुए एक हजार चार घंटा आप ऐसे ही गंवा देंगे, तब समझिए आप एक हज़ार चार सौ अट्ठासी घंटा नहीं गंवा रहे हैं। अगर आप मान लीजिए फेल कर जाते हैं, अगर आपका कम नंबर आता है, अगर फिर से आपको एग्जाम देना पड़ता है, तो आप समझिए एक साल पूरा पीछे हो जाएंगे। अब प्रश्न है कि कैसे पढ़े सर, तो सबसे पहला आपको ध्यान में रखना है कि अब आपको पूरे जुनून के साथ और स्ट्रेटजी तैयार करना है कि अब नहीं तो कभी नहीं। अब नहीं पढ़ेंगे तो सर कब पढ़ेंगे, क्योंकि अब सोचिए इतना कम समय है। तो कहने का तात्पर्य क्या है कि आपको स्ट्रेटजी तैयार करना है कि अब नहीं तो कभी नहीं, अर्थात कि आपके पास जितना समय है मैक्सिमम से मैक्सिमम टाइम आपको अब सेल्फ स्टडी पर देना है, अपने पढ़ाई को देना है, क्योंकि बस मैंने बताया चंद दिन का और समय है, इसी को अगर अच्छा से आप यूटिलाइज कर लेंगे तो आप topper बन सकते हैं, आपका जो भी ड्रीम होगा उसे आप अचीव कर लेंगे। क्योंकि नंबर लाना देखिए कोई बड़ी बात नहीं है, जीवन में आपको और ऊंचा जाना है, आपको और सफलता हासिल करना है, लेकिन इस सफलता का जो यहाँ पे सीढ़ी देख पा रहे हैं बना हुआ, ये पहला आप सीढ़ी पायदान पे उस पे उसको पार कर पाएंगे। तो अब डू और डाई की स्थिति के साथ आपको पढ़ाई करना है कि अब नहीं तो कभी नहीं, इस स्थिति के साथ अब आपको पढ़ाई में एकजुट हो जाना है। दूसरा सबसे महत्वपूर्ण बात, स्ट्रेटजी तैयार करने से पहले आपको ये ध्यान रखना है कि अपने लक्ष्य के लिए आपको अब त्याग करना पड़ेगा। अब इस त्याग करने का क्या तात्पर्य है, क्योंकि मैं शुरू से आपको बताते आया हूं कि दुनिया में कोई भी चीज किसी को मुफ्त में फ्री में नहीं मिलता है। अगर कोई भी चीज आपको पाना है, समझिए 16 लाख 17 लाख बच्चे आपके साथ एपियर हो गए एग्जाम में, उनसे आगे आपको निकलकर टॉप 10 में जगह हासिल करना है, सबसे ऊपर आपका फोटो और नाम आना चाहिए, तो इसके लिए सबसे अधिक आपको त्याग करने की आवश्यकता है। त्याग के मतलब क्योंकि आप उस चीज के लिए जो भी चीज आप हासिल कर रहे हैं तो उसके लिए आप कीमत चुका रहे हैं। अब प्रश्न है कि हम क्या त्याग करें सर, तो स्टूडेंट लाइफ में बचे हुए 62 डेज में आपको फेसबुक पर अगर आप व्यर्थ का फोटो अपलोड करते हैं उसको बंद कर देना है, आपको इंस्टाग्राम रील बनाना, इंस्टाग्राम पे टाइम में गंवाना, ये सभी चीज अगर आप वीडियोस गेम खेलते हैं, मौज ऐप पे अपना टाइम आप बर्बाद कर रहे हैं, तो ये सभी चीज अर्थात कि जो भी चीज आपको सोशल मीडिया या कोई अन्य चीज जहां पे आपको लत लग चुका है, जिससे कि आप वीडियोस गेम में टाइम ज्यादा व्यर्थ कर दे रहे हैं, कोई भी चीज जो आपके समय को व्यर्थ कर रहा है, जिससे कि आपके पढ़ाई में बाधा पहुंच रहा है और जो आपके स्टडी में हेल्प नहीं करना है, उसको 62 डेज के लिए बंद कर देना है। सोचिए अगर आप 62 दिन गेम खेलना बंद कर देते हैं और आने वाला जीवन आपका भविष्य सुनहरा हो जाएगा, तो डेली आप एक एक घंटा उस अपने गेम के लिए या जो भी आपका हॉबी होगा उसके लिए समय निकाल पाएंगे। अगर इतना दिन अगर आप व्यर्थ में गंवा देंगे गेम खेलने, इधर उधर घूमने फिरने में, तो जिंदगी आपका एक गेम बन जाएगा और जब जिंदगी आपके साथ गेम खेलेगा तब आप कहीं के नहीं बचेंगे। तो अपने लक्ष्य के लिए आपको त्याग करना है, क्योंकि आप जानते हैं कि गीता में भी बताया गया कि कर्म ही प्रधान है। तो अगर आप जितना ज्यादा त्याग कर रहे हैं तो इसका मतलब है कि उस चीज को आप उतना ही शिद्दत से पाने की कोशिश कर रहे हैं, और जितना ही ज्यादा आप किसी चीज को शिद्दत से पाने की कोशिश करेंगे, ब्रह्मांड का वही रूल है कि आप किसी चीज को शिद्दत से पाने की कोशिश करते हैं तो पूरा कायनात, पूरा ब्रह्मांड उसको आपसे मिलाने में एकजुट होकर लग जाता है। क्योंकि कहा गया है कि कौन कहता है आसमां में सुराख नहीं हो सकता, कौन कहता है आसमां में सुराख नहीं हो सकता, एक पत्थर तो तबीयत से उछालो यारो। तो आपको भी सिर्फ एक शिद्दत से त्याग के साथ आज से पढ़ाई करने की आवश्यकता है। कौन कहता है कि आप topper नहीं बन सकते हैं। उसके साथ साथ आपको अब ध्यान रखना है कि सकारात्मक सोच के साथ पढ़ाई करना है। ये अब काफी अनिवार्य हो गया, क्योंकि परीक्षा जीतना आपके नजदीक आएगा। आपको खुद से अंदर से बेचैनी होगा कि मैं कहीं फेल नहीं कर जाऊं, मेरा इतना सिलेबस का बिंदु कम है। तरह तरह के लोग आपको आपके पथ से भटकाने की कोशिश करेंगे कि अभी तुम्हारा तैयारी कुछ नहीं हुआ है, काफी छात्रों की काफी तैयारी हो चुका है, आप टेस्ट देंगे, हो सकता है कभी कभी आपका कम अंक आ जाए, तभी आपको नहीं घबराना है। आपको एक पॉजिटिव सोच के साथ पढ़ाई करना है। आपको हमेशा अपने आप से बोलना है कि I am topper, I am the best, can do it, क्योंकि ये बात अगर आप दोहराएंगे तो आपके अंदर एक सकारात्मक सोच आएगा और सकारात्मक सोच के साथ ही किया गया प्रयास आपको सफलता दिलाता है, क्योंकि जीत और हार दोनों आपके सोच पर निर्भर होते हैं। ध्यान से इस बात को समझिएगा, जीत और हार दोनों आपके सोच पर निर्भर होते हैं। मान लो तो हार है और ठान लो तो जीत। तो आपको मानना नहीं, आपको ठान कर अब बासठ दिन पढ़ाई करना है, क्योंकि आपको topper बनना है। अब आइए समझते हैं स्ट्रेटजी को। तो सबसे पहले अब आपको क्या करना है कि जैसे आप पढ़ते आ रहे हैं वैसे पढ़ें। इसका मतलब क्या है सर कि आप जैसे पढ़ते आ रहे हैं वैसे पढ़ें, अर्थात कि अब आपको अपने स्ट्रेटजी में कुछ बदलाव नहीं करना है, क्योंकि देखिए हमारा माइंड जो है किसी भी नया चीज को सीखने में दस दिन पंद्रह दिन, किसी का माइंड स्लो होता है तो तीस दिन लग जाता है। अगर आप स्ट्रेटजी में बदलाव करेंगे तो अब आपके पास एक मिनट भी बर्बाद करने के लिए भी समय नहीं है। तो समझिए आप सात से आठ दिन ऐसे ही आपका व्यर्थ चला जाएगा उस, उस नए रणनीति के तहत आपको खुद को ढालने में, तो वो गलती आपको नहीं करना है। हाँ, पढ़ाई के कुछ घंटे में आप बढ़ा घटा सकते हैं, सिलेबस के पैटर्न में आप बदलाव कर सकते हैं, लेकिन अगर आप अभी तक दिन में पढ़ते आए हैं तो आपको दिन में ही पढ़ना है। अगर आप नाइट में ज्यादा देर तक जग कर पढ़ते हैं तो आपको नाइट में पढ़ना है। अगर आप मॉर्निंग में जग पाते हैं तो मॉर्निंग में जग कर ही पढ़ना है। ये आपको सबसे जरूरी हो जाता है, इसको ध्यान रखना है। कुछ भी आपको नया तैयार करने की आवश्यकता नहीं है, क्योंकि परीक्षा में अब चंद दिनों का समय है, तो कोई नया रणनीति, कोई भी अपने पढ़ने के तरीका में बदलाव नहीं करना है। हाँ, विषय इधर उधर कर सकते हैं, घंटा बढ़ा सकते हैं, लेकिन घटना नहीं चाहिए। और दूसरा महत्वपूर्ण बात कि अब पिछले साल के प्रश्नों का आपको बार बार क्वेश्चन बैंक से प्रश्न को अभ्यास करने की आवश्यकता है, क्योंकि पिछले साल के प्रश्न को अगर आप अभ्यास करके पढ़ेंगे तो आपको अब ये आइडिया होगा कि हमारा बोर्ड जिस भी बोर्ड से मैं जिस भी क्लास से हूं तो इस चैप्टर से इस रूप में प्रश्न आ रहे हैं। तो इससे क्या होगा कि आपका तैयारी भी अब कुछ काफी कुछ हो चुका है, तो आपके अंदर एक कॉन्फिडेंस लेवल भी विकसित होगा कि हाँ इसी रूप में प्रश्न आ रहा है और मैं इस रूप में आपको तैयारी किया हूं, इसी रूप में मेरा नोट्स तैयार हुआ है। उसके साथ साथ आपको एक और बात ध्यान रखना है कि अब रिवीजन आपको अधिक से अधिक करना है, क्योंकि अब काफी चीज आप पढ़ चुके हैं और एग्जाम तक उसको याद करने के लिए आपको रिवीजन जरूर करना है। कोई भी चीज आप पढ़ना शुरू करें, जैसे मान लीजिए आपका फिजिक्स आप पढ़ रहे हैं और फिजिक्स का मान लीजिए आपको आठवां चैप्टर पढ़ना है, तो एक बार जो भी आप नोट्स तैयार किए हैं तो एक बार ऊपर के नजरों से उसको देखते हुए तब आठ नंबर चैप्टर पे जाए।
ऐसा आप पढ़ेंगे, जितना ज़्यादा आप रिवीजन करेंगे उतना ही फैक्ट्स आपके दिमाग में याद होगा और उतना ही जितना ही ज़्यादा आप फैक्ट्स याद करेंगे उतना ही अच्छा एग्जाम होगा, क्योंकि आप देख रहे हैं ऑब्जेक्टिव का रोल कितना ज़्यादा बढ़ रहा है, ऑब्जेक्टिव अप्रोच से क्वेश्चन पूछा जा रहा है, तो इसके लिए आपको एक एक बिंदु याद रखना जरूरी है और उसके लिए रिवीजन काफी महत्वपूर्ण हो जाता है। रिवीजन करते रहना है सर। अगला महत्वपूर्ण बिंदु की बात करें तो आपको मॉडल पेपर आप निश्चित समय अवधि में सॉल्व करना है। इसका मतलब क्या है कि अब हर बोर्ड का मॉडल पेपर आ चुका है, तो आपका एग्जाम मान लीजिए तीन घंटा पंद्रह मिनट में मैथ का पेपर है, हिस्ट्री का पेपर है, जो भी पेपर है, तो उसको आपको सप्ताह में कम से कम एक एक दिन सभी विषय के लिए टाइम देना है कि आपका एग्जाम जिस समय होता है उस समय अवधि में आप मॉडल पेपर सॉल्व करना है। इससे क्या बेनिफिट होगा कि आप खुद को एग्जाम के माहौल में एग्जाम के अनुरूप ढाल पाएंगे और आपको पहले से सुनिश्चित कर पाएंगे कि मेरे एग्जाम में ये प्रश्न आते हैं, इस प्रश्न पे इतना समय देना है। यही आपको स्ट्रेटजी topper बनाएगा। आपको एग्जाम में मालूम रहेगा कि मुझे इतना नंबर पे इतना प्रश्न आएगा तो मुझको यही सॉल्व करना है। ये सभी अगर आप सीख लेंगे तो समझिए आपका आधा काम जो यहीं पे पूर्ण हो गया। तो आपको मॉडल पेपर घर पे बैठ के एक निश्चित समय में जरूर सॉल्व करना है, क्योंकि अब बिल्कुल कम समय बचा है। उसके साथ साथ परीक्षा उपयोगी अब टेस्ट देना है। टेस्ट तो आप काफ़ी दे रहे हैं, ऑनलाइन ऑफलाइन हर जगह काफ़ी टेस्ट होता है आजकल। ऑनलाइन तो और अधिक मात्रा में आप देख रहे हैं टेस्ट चारों तरफ कंडक्ट होता है, लेकिन आपको अब सिर्फ परीक्षा उपयोगी टेस्ट, क्योंकि काफी जगह आप देखेंगे बेकार के प्रश्न, आलतू फालतू प्रश्न, अर्थात कि जो आपके सिलेबस में नहीं है, जो आपका बोर्ड कभी नहीं पूछता है, उसको भी टेस्ट में सेट कर दिया जाता है, जिससे कि स्टूडेंट को लगे कि मुझे कुछ नया मिल रहा है। लेकिन वो प्रश्न अब नया सीखने का समय बीत चुका है, अब अपने को वही पढ़ना है जो कि परीक्षा में पूछा जाए, जिसके पूछे जाने की संभावना हो। तो आपको टेस्ट देना है, क्योंकि टेस्ट देने से आपका रिवीजन होगा, प्लस आपके अंदर कॉन्फिडेंस लेवल विकसित होगा, आपकी तैयारी का पता चलेगा। लेकिन सर हमें परीक्षा उपयोगी टेस्ट ही देना है ताकि वहां से तमाम प्रश्न आए परीक्षा में। उसके साथ साथ आपको एक सटीक टाइम टेबल तैयार करना है। टाइम टेबल का मतलब मैं बोला शुरू में कुछ भी नया नहीं करना है, लेकिन आपको मैं बताया कि आपके पास इतना घंटा इतना दिन है और आपके सिलेबस का ये बिंदु शेष है, तो आपको उसी हिसाब से डिवाइड करके बांटना है कि मुझे एक दिन में आठ घंटा पढ़ना है, दस घंटा पढ़ना है। ये भी टाइम टेबल नहीं होता। ये नहीं कि मैंने कॉपी उठाया और एक तरफ लिख दिया टाइम, एक तरफ सब्जेक्ट, वो टाइम टेबल तो है ही। अगर वैसे आप पढ़ें तो और अच्छा, अगर नहीं पढ़ पा रहे हैं तो आपको मैक्सिमम टाइम देना है कि जितना देर आप कोई टॉपिक लेकर बैठे हैं उतना, जितना देर में वो टॉपिक आप समाप्त कर पाते हैं, वो बुक का वो चैप्टर आप समाप्त कर पाते हैं, उतना देर आपको अब लगातार पढ़ने की आवश्यकता है, क्योंकि कुछ दिन और है, उसके बाद आप आराम कर सकते हैं। और इसके साथ साथ सबसे महत्वपूर्ण बात कि आपको वीवीआई प्रश्न, वीवीआई प्रश्न आप समझ रहे हैं कि आपको जो सबसे महत्वपूर्ण प्रश्न लगता है, को पूछे जाने की संभावना सबसे ज्यादा है, उसका एक कॉपी तैयार करना है। उसमें आप खुद से उसका उत्तर लिखेंगे तो आपका आंसर राइटिंग भी आप सीखेंगे और वहां से तमाम प्रश्न भी आएंगे। और एक कहां से आपको जानकारी मिलेगा, तो अगर आप मॉडल पेपर, इसलिए मैं बोला मॉडल पेपर आप सॉल्व करेंगे तो उससे काफी बेनिफिट है, आपका आंसर राइटिंग का भी कला विकसित होगा आपके अंदर। और अगर आप क्वेश्चन बैंक भी पढ़ते हैं तो आपको पता चल जाएगा मॉडल पेपर और क्वेश्चन बैंक से कि मेरा बोर्ड मेरे एग्जाम में इस रूप में प्रश्न पूछता है, तो आपको एक आइडिया हो जाता है कि इसी रूप में इस साल भी प्रश्न आएगा, तो खुद से भी आप महत्वपूर्ण प्रश्न तैयार कर सकते हैं।
और कुछ महत्वपूर्ण मैं सोर्स की बात बता दूं तो आपको इस समय से बचे हुए समय में आप जिस भी बोर्ड से, मैं बोल रहा हूं आप यूपी बोर्ड से हैं, बिहार बोर्ड से हैं, झारखंड बोर्ड से हैं, महाराष्ट्र बोर्ड से हैं, राजस्थान बोर्ड से हैं या सीबीएसई से हैं, आईसीएसई से हैं, तो आपको किसी भी बोर्ड के छात्र तो हर बोर्ड का क्वेश्चन बैंक आता है, हर बोर्ड का मॉडल पेपर आता है, तो ये आप जरूर पढ़ेंगे क्योंकि वहां से हर बोर्ड कुछ ना कुछ प्रश्न पूछता है या उसी पैटर्न पे प्रश्न पूछता है, तो वो आपके लिए काफी मददगार सिद्ध होगा। पीछे भी मैं आपको हर मंथ के अंत में जो भी मैं आपको स्ट्रेटजी बताता हूं उसको भी पालन करना है। और इस वीडियो में जो हम लोग चर्चा की है इस रूप में आपको एक नया स्ट्रेटजी में कुछ जो आपको लगता है कि जरूरी है उसको बदलाव करके अगर आप पढ़ाई करते हैं, आपका जो भी ड्रीम होगा वो 2022 बोर्ड परीक्षा के matric inter रिजल्ट जरूर पूरा करेगा। जरूरी है सिर्फ एक शिद्दत के साथ पढ़ाई करने का, एक जोश जुनून के साथ अब लग जाने का, क्योंकि मात्र 62 डेज अपने पास है और जितना आप लेट करेंगे उतना ही एक एक दिन उसमें से कम होगा। तो मोटिवेशन लेवल को बनाए रखें और क्या बीत चुका है, कितना आप समय गंवा चुके हैं, इस पे आप फोकस आपको नहीं करना है। अब आपको फोकस करना है जो समय बचा है उस पे ध्यान केंद्रित करना है कि मेरा इतना सिलेबस बाकी है और इतना समय है तो किस रूप में मैं पढ़ाई करके बचे हुए समय का सदुपयोग करके topper बन सकता हूं। और अपने आप से आपको बोलना है कि खोल दे पंख मेरा कहता है परिंदा, खोल दे पंख मेरा कहता है परिंदा, अभी और उड़ान बाकी है, जमीन नहीं है मंजिल मेरी, अभी पूरा आसमान बाकी है। बचे हुए समय में पढ़ाई करते रहे, रिवीजन करते रहे। Matric inter board परीक्षा 2022 में आप ही का नाम टॉप 10 के लिस्ट में हो। इन्हीं शुभकामनाओं के साथ आप सभी को बहुत बहुत धन्यवाद।